मैं हिंदुस्तान की बेटी, अब आपको गोरकपुर के उस सियासी ताप के बेरे में बताऊंगी जो गोरकश पीट के सियासी हवन और उसकी धूनी से उतता है मैं हिंदुस्तान की बेटी आपको गोरकपुर के उस सियासी सफर पर ले चलती हूँ जो गोरकशनाथ मंदर के सियासी ध्वत से शुरू होता है मुख्यमंत्री योगी का गोरकपुर की माटी से अटूट नाता है योगी आदितिनाथ जिस गोरकश पीठ का नेत्रित्व करते हैं उसका राजनीती से पुराना नाता रहा गोरकशनाथ पीठ गोरकपुर वालों के लिए लाइफलाइन मानी जाती है मैं हिंदुस्तान की बेटी आपको बताऊंगी कि मुख्यमंत्री योगी के गोरकपुर से चिनाव लड़नी की खबर के बाद गोरकपुर की सियासी फिजाएं क्या कह रही है मैं हिंदुस्तान की बेटी आपको ये भी बताऊंगी आखिर क्यों बीजेपी ने समाजवादी बवुआ की जाती वाले एजेंडे को दोस्त करने के लिए गोरत नात वाली हूकार भरी है जिन पूर्वांचल की सीटों पर टीपू नजरे गड़ाय बैठे हैं उन्हीं सीटों पर बीजेपी ने अपने गोड़े खोल रखे हैं अखिलेश ने पूर्वांचल के लिए जस ब्रहमन कार्ट को खिला दरसल उसकी कार्ट खुद योगी आदितनाथ है योग की धर्ती पार योगी का राण यूपी में बीजेपी का भगवा वाला प्राण यूपी में योगी रचेंगे सियास इतिहास जिस धर्ती ने दुनिया को योग का पाठ पढ़ाया जहां की माटी ने तपस्या का ज्यान बताया जहां के कणकण में शक्ती का वास है जहां भगती ही विश्वास है उसी गुरू गोरक्षनात की धर्ती पार अब योगी की परिक्षा है उस योगी की परिक्षा है जो गोरक्षनात मट के गोरक्ष पीठा धीश्वर हैं उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री हैं यूपी में चुनावी रणभेरी बच चुकी है सियम योगी आदित्यनात की सीट फाइनल हो चुकी है वो उसी गोरक्षनात की धर्ती से विधान सभा चुनाव लणने वाले हैं जो धर्ती उन्हें पाँच बार सानसत बना चुकी है सियम योगी का गोरक्षनात की माटी से अटूट नाता है योगी उसी गोरकनात मठ के गोरक्ष पीठा दिश्वर हैं जिसके नाम पर गोरकपुर नगर का नाम पड़ा गोरकपुर का एतिहासिक और धार्मिक महत्व है गोरकनात मंदिर गुरु गोरक्षनात की तपिस्थली है माना जाता है गुरु गोरक्षनात कांगला इस्ठिक ज्वाला देवी के दर्बार से ध्रमण करते हुए यहां आये थे यहां रुक कर उन्होंने धूनी रमाई और फिर यहीं के होकर रह गए यह धूनी आज भी मंदिर में जल रही है नाथ पंथ की योग परंपरा के कारण ये पीट पूरी दुनिया में अपनी अलग पहचान रखता है गोरक्ष पीट धार्मिक, सामाजिक और राजनीतिक छेत्र में समय समय पर अपनी उपस्थती दर्ज कराता रहा है योगी आधितनाथ जिस गोरक्ष पीट का नित्रत्त करते हैं उसका राजनीती से पुराना नाता रहा है साल 1967 में इस पीट के ततकालीन महंत दिग विजैनाथ हिंदू महसभा के टिकट पर सांसत बने थे उनके उत्त्राधिकारी और राम जन्म भूमी आंदोलन के अग्रणी नेता महंत अवैधिनाथ साल 1962, 1967, 1974 और 1977 में मानी राम विधान सभा सीट से विधायक चुने गए उन्होंने साल 1970, 1989, 1991 और 1996 में लोग सभा में गोरकपुर का प्रतिनिद्ध भी किया महंत अवैधिनाथ के राजनीती से सन्यास लेने के बाद उनके उत्त्राधिकारी योगी आधितनाथ ने उनकी राजनीतिक और अध्यात्मिक विरासत को आगे बढ़ाने का काम किया योगी आधितनाथ ने साल 1998 में गोरकपुर से बारवीं लोग सभा का चुनाओ जीता और वो 26 साल के उम्र में पहली बार संसत बने साल 1998 से लेकर 2014 तक वो पाँच बार कुरकपुर के संसत चुने गए योगी यूपी के विधान सभा चुनाओ में पहली बार चुनाओ लड़ने वाले हैं चुनाओ अटकले थी सीम योगी कहां से चुनाओ लड़ेंगे कई चुनाओ अटकले थी लेकिन सीम योगी आदितनाथ को उनकी धर्ती ने फिर पुकारा है योगी आदितनाथ भले ही यूपी के मुख्य मंत्री हूँ लेकिन गोरकणाथ मंदिर में पहुचते ही वो गोरकष पीठा धिश्वर और महंद की भूमिका में आ जाते हैं योगी के विरोधी या रोप लगाते रहे हैं कि गोरकपुर से योगी की जीत की वज़े उनका गोरकष पीठ का उत्राधिकारी होना है गोरक्षनात पीट गोरकपुर वालों के लिए लाइफ लाइन मानी जाती है यहां के लोगों के दिन की शुरुआत इसी पीट से शुरू होती है ये पीट कुछ लोगों के लिए धार्मिक इस्थल है तो किसी के लिए मंदिर किसी के लिए आस्था का केंद है तो किसी के लिए हर समस्या का निदार योगी गोरख्ष पीट के उत्राधिकारी हैं और लाखों लोग उन्हें आराध के तोर पर देखते हैं दिल चौणा हो गया हम ले भगवान से मना रहे थे कि महाराज जी गोरख्ष चुनाव लड़े इनके आजाने के बाद से समझ लिए गोरख्ष पूरा पूरा गोरख्ष पूर का जो विकास हुआ है सपा बस्ता की सरकार ने एक कभी नहीं समझ पैगे योगिया जितना सबसे ज़्यादा ओट से चुनाजित के जाएंगे यहां से लड़ रहा है गोरख्ष पूर का विकास होगा इतना कनफॉर्म है कुछे चलेगा महाराजी बस यास तो यास सियम योगी ने भी गोरख्ष पूर वालों को विकास की कई सौगाते दी हैं बतार सांसाथ बतार मुख्यमंत्री उन्हों ने विकास की कई बारते लिखी विकास के साथ साथ योगी ने गोरख्ष पूर में हिंदुत्त की भी आलग अलख जगाई कई चौक चौराहों और बाजारों से मुगलिया नाम की प्लेट हटा कर हिंदुत्वादी नाम चस्पा किये इस बार उत्तर प्रदेश में सियासी जंग काटे की टक्कर होने का अनुमान है एक तरफ सियम योगी की भगवा प्रिगेड है तो दूसरी तरफ अखलेश की लाल टोपी वाली सेना अखलेश यादाओं ने इस बार अपने सियासी जंडे को नई धार देने की कोशिश की है यादाओं मुस्लिम वोटों के अलावा ब्रामहण वोटों पर भी बबुवा की नजर है इसलिए बबुवा परश्राम की पूजा भी कर चुके हैं और फरसा भी उठा चुके हैं जहां तक ब्रहमत समाज का सवाल है बड़ी संक्या में समाज़ादी पार्टी से पहले भी बिधाएक मंत्री और स्पीकर तक रहे इदर बड़ी संक्या में लोग जुड़े हैं और अगर वो नारे लगे हैं तो उनी के बीच से नारा निकला है और नारा तभी लगता है जब वो लोग समर्थन करते हैं अखलेश हरिशंकर तिवारी को अपने खेमे में जोड़ चुके हैं हरिशंकर तिवारी पुरुवांचल की सियासत में बड़ा प्रामभर चेहरा है पुरुवांचल की सियासत में तिवारी परिवार का रसूख कम नहीं है उनके बड़े बेटे गुशल तिवारी संत कबीर नगर से दो बार सांसत रहे तो छोटे बेटे विनाई शंकरतिवारी चिल्लू पार सीट से विधायक है पूरा तिवारी कुनभा इस बार साइकल की सवारी कर रहा है और बीजेपी के खिलाप हुंकार भर रहा है जिन पुर्वान चल के लिए जिस प्रामः कार्ड को खेला है उसकी काट खुद योगी आदित्तिनाथ हैं अब जब योगी गोरकपूर से चुनाओ लड़ेंगे और अपनी धर्ती से विरोधियों के खिलाब धुमकार भरेंगे तो उसकी गूझ पूरे पूर्वान चल में सुनाई देगी ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया उत्तर प्रदीश में बीजेपी जिस विकास के मंत्र को फूख कर जीत का बेगुल बजाना चाहती है उस विकास पत को देखने के लिए गोरगपूर में बदला के कहानी जाननी जरूरी है गोरगपूर से मुख्यमंत्री योगी पांच बार सांसत रहे और पिछले पांच सालों से प्रदेश के मुख्यमंत्री भी है गोरगपूर से उनका नाता पुराना है मैं हिंदुस्तान की बेटे आपको बताऊंगी जस जगह से CM का दिली रष्टा है वहां की तस्वीर पिछले 5 सालों में कितनी बडली BJP उत्तरप्रदेश में पिछले 5 सालों से चौतरफा विकास का दावा कर रही है और विपक्ष उन दावों को सिरे से नगा रहा है मैं हिंदुस्तान की बेटे आपको BJP के दावों के सच्चाई बता रही हूँ और अखिलेश के एरादों की वो परद भी जोसे तैयार करने के लिए उन्होंने जाती वाला तिक्रम चलाया पांच साल में गोरकपुर ने क्या खोया और क्या पाया आज साल में कितनी भदली गुरु गोरक्षनात की धर्थी उत्तर प्रदेश में BJP जिस विकास के मंत्र को फोक कर जीत का बिगुल बजाना चाहती है उस विकास रत को देखने के लिए गोरकपुर में बदलाओ की कहानी जानना जरूरी है गोरकपुर से सियम योगी पांच बार सामसत रहे और पिछले पांच सालों से प्रदेश के मुख्यमंत्री है गोरकपुर से उनका नाता पुराना है बीजेपी यूपी में पिछले पाँच सालों में चोतरफा विकास का दावा कर रही है और अखलेश यादव उन दावों को सिरे से नाकार रहे हैं ये सब गोशना वी रहें इनके पास कहने के लिए कुछ नहीं है करने के लिए कुछ नहीं है जब कोई भी वजार और कोई भी सस्तर इनके पास नहीं तो उसके आप फिरी फिरी की बात करते हैं फिरी हमने किया है जहां उस सिक्ताते हमने किया है एक तरफ अकलेश यादो सीम योगी पर हमला वर हैं तो दूसरी तरफ भगवाधारी मुख्यमंत्री ने टीपू की पूरी सेना को निशाने पर ले रखा है योगी आदितनाथ ने अपने सियासी सफर की शुरुवाद गोरकपूर से की थी और एस बार यूपी के महा संग्राम में वो गोरकपूर से ही विधान सभा का चुनाओ लड़ रहे हैं बतोर सियम योगी आदितनाथ ने गोरकपूर के विकास की गाथा में कई बड़े बड़े अब्ध्याय जूडे गोरकपूर के विकास के लिए उन्होंने जो कदम उठाए वो अपने आप में मील का पत्थर साबित हो रहे हैं सियम योगी ने पिछले पांच सालों में गोरकपूर के विकास के लिए क्या किया ये जानना बेहत जरूरी हो जाता है क्योंकि विकास के दम पर ही सियासी जीत की पटकाथा लिखी जाती है आईए जानते हैं सीम योगी की गोरकपुर को दी गई दो सोगातें जिनका फाइदा पूरे पूरुवांजल को हो रहा है सीम योगी ने 31 साल से बंद पड़े गोरकपुर खाद कारखाने को दोबारा शुरू किया योगी के इस ड्रीम प्रोजेक्ट का उत्गाटन करने के लिए पृधान मंत्री नरेंडर मोधी पूरुवांचल आये थे हिंदुस्तान उर्वरक और रसाइन लिम्टेड द्वारा निर्मित इस खाद कारखाने से हर साल 12.7 लाग मिट्रिक टन नीम कोटेड यूरिया का उत्पादन होगा 1990 में एक हाथसे के बाद बंद हुए इस कारखाने को शुरू करने के लिए सियम योगी ने बतोर सामसत हमेशा अपनी आवाज बुलंद की और सियम बनने के बाद खाद कारखाने के शुरू होने में हर बाधाएं दूर हो गई आज उत्तर प्रदेश में जो डबल इंजीन के सरकार चल रही है वो बीते कालघंड में समय का जो नुक्सान हुआ है उसकी बरपाई में भी जुटी है हम डबल स्पीड से काम कर रहे हैं योगी आदित नात के मुख्यमंत्री बनने के साथ ही गोरकपुर में साल 2017 से चिकित्चा और स्वास्त के छेत्र में बड़ा परिवर्तन दिखाई पड़ने लगा गोरकपुर बस्ती मंडल के लोगों के इलाज के लिए एक मात्र ब्याडी मेडिकल कॉलेज था जो खुद बीमार था लेकिन योगी राज में इस मेडिकल कॉलेज का काया कल्प कर दिया गया गोरकपुर को विश्विस्तुरी सुविधा वाले एम्स की सौगात के साथ पूरम में मेडिकल सेवाओं का नया सूर्योदे हुआ जर असोचिए योगी के पहले ना किसी सरकार ने खाथ कर खाने की सुधली और ना किसी सरकार ने एम्स के बारे में सूचा लेकिन सब्ता सभा़लने के बाद महराज ने इस दावे को सच कर दिखाया कि डबल इंजन सरकार में विकास की गंगा वहती है फिलहाल अब सियम जोगी अपनी गोरकपुर वाली जमेन से हुंकार भरेंगे सियम जोगी ने अपनी धर्ती से विरोजियों के दाथ खटे करने की योजना बना ली है सियम जोगी को गोरकपुर शहर सीट से पार्टी की ओर से उम्मीदवार बनाय जाने पर अभिनेता और सांसद रवी किशन ने खुर्शी जहिर करते हुए बंपर वोटों से चुनाओ जीतने का एलान भी कर दिया है गोरकपुर के बिजेपी सांसद रवी किशन के भोचपुरी रैप सौंग यूपी में सब भा भी रिलीज हो गया है रवी किशन के इस गाने में योगी राज में हुए विकास का गान है बिजेपी यूपी का चुनाओ विकास के पत पर अपना रथ चला कर जीतने की कोशिस में है लेकिन अखलेश ने जाती वाला जो हतकंडा अपनाया है उसकी काट के लिए बिजेपी ने सीम योगी को गोरकपुर से मैदान में उतार कर लाल टोपी वाले बबुआ और पियर का चाचा का पुरवानचल में खेल खराब कर दिया है उत्तर प्रदेश में चंदर शेखर आजात में अखलेश रियादर पर बड़ा हमला बोलते वे आरोप लगाया कि वो सामाजिक न्याय को समझते ही नहीं आज अखलेश और चंदर शेखर की पार्टी के बीच गटबंधन तूट गया भीम पार्टी 10 सीटे मांग रही थी जबकि टीपो सिर्फ 2 सीटों पर चंदर शेखर को टरकाना चाहते थे अब चंदर शेखर हाइद्रबादी भाईज़ान के साथ मिलकर साइकल को पंचर करने भी जुट गया है मैं हिंदुस्तान की बेटी रास्टबाद में आज आपको बताऊंगी कि अगर भीम और मीम की चोड़ी जम गई तो पहली ही चरण में साइकल पंचर हो सकते हैं पश्रिमी यूपी में एक तरफ भगवा थारी खेमा पलायन, अली और बजरंग बली की राजनीती को हवा दे रहा है दूसरी तरफ अखिलेश यादब मुसल्मानों और जाटों के सहारे सप्ता का खवाब देख रहे हैं मैं हिंदुस्तान की बेटी आज आपको बताती हूं कि पहले चरण में भगवा खेमे के सामने चुनोती क्या है और अखिलेश क्या साइकल को पंचर होने से बचा पाएए श्रीवाम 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 भारत मापा की मीम के साथ आए भीम मीम भीम की जोड़ी किसका बिगाड़ेगी काम उन्होंने भरोसा करके यूपी के युद्ध में अखलेश्य मिलने के बाद जब भीम पार्टी के नेता चंशेकर आजाद मीडिया के सामने आए तो टीपू पर बयानों के ऐसे वांड का सेना हक की बक्की रह गई चंशेकर आजाद यूपी में दलितों की राजनीत करते हैं और दावा कर रहे हैं कि अखलेश उन्हें लंबे अर्से से गटबंधन की गोली दे रहे थे लेकिन जब गटबंधन का मौका आया तो अखलेश ने गच्चा दे दिया हम सब लोग भ तो मैं समझता हूँ कि वो इस गटबंधन में दलित समाज के लोग को नहीं चाहते हैं रामपुर मनिहारन वाली सीट छोड़ दी और साथी साथ गाजय वादवी सीट मैंने दी दो सीटें पूरी दे दी गई थी उसके बाद उन्होंने किसी को फोन मिलाया अब वो फोन किस भी किसी से बात चीत हूई यह नहीं जान सकता हुआ हैं और उसके बाद वुअ है कि मेरा संक्शन मेरे खिलाफे मैं चेणाव सकता हूँ और मैं चेणाव नहीं लड़़ूंगा ये बात हुई क躓 लोग घायल चंशे-खराजाद ने समाज-वादियों को खूब-खरी-खो अख्लेशी को दलितों की जोड़त नहीं है वो इस गट बंधन में वो इस गट बंधन में दलित नेताओं को दली लीडरिशिप को नहीं चाहते हैं अब चन सेखर आजाद अपने कोर दलितों बैंक के साथ मीम पार्टी के नेता अस्तुद्दीन उबैसी के साथ नए कट बंधन में चुनाओं में उतरने की तैयारी कर रहे हैं उबैसी इस बात के संकेत पहले भी देते आए हैं उनके कारकरताओं को कई बार दलित मुस्लिम भाई भाई के नारे भी लगाते देखा गया है दरसल दलित और मुस्लिम ओड बैंक पश्मी उपी में बड़ा सियासी उलट फेर करने की शमता रखता है इसी समीकरण के दम पर मायावती उपी में राज करती रही हैं लेकिन देखना ये है कि अस्दुद्दीन ओवैसी के साथ चंसेखर के जुडने से क्या दलित और मुस्लिम यूपी में एक नई सियासी ताकद बनाएंगे कि कभी पाब लिंचिंग के नाम पर मुस्खास तोर से मुस्लिम और दलितों को निशाना बनाया जाता है जलुम करने वालों के खिलाफ कभी कोई अक्षिन नहीं लिया जाता हलांकि OVC की पार्टी कल पहली लिस्ट जारी करने वाली है अब देखना है कि लिस्ट जारी करने से पहले भीम और मीम के कटबंधन का एलान होता है या फिर दोनों एक दूसरे के कंडिडेट को समर्थन देते हैं लेकिन दोनों के मिलन का सबसे ज़्यादा जटका किसको लगने वाला है जाहिर सी बात है जिस बीस-पीसदी ओट बैंक पर OVC की निगाहें हैं उसी ओट बैंक से टीपू को सबसे ज़्यादा उम्मीद है अगर चंज सेखर के मिलने से यूपी की बीस सीटों पर भी भीम और मीम मिलकर बड़ा खेला कर देते हैं तो अखिलेश के लिए मुश्किलें और बढ़ जाएंगी यूपी में पहले चरण के चुनाओ का आगाच पश्यमी यूपी से होना है जहां अखिलेश ने अपनी साइकिल पर जाट मुसल्मान और पिछणों को बिठाने की फितरत में नए नएकट बंधन बनाए हैं लेकिन बीजेपी इस इलाके में लड़ाई अली बनाम बजरंग बली की बनाकर असी बीस वाला दाओ चल रही है ताकि बहु संख्यक हिंदों के समर्थन के दम पर ओँ दोहजार सत्रह वाला करिश्मा दोहरा सकें लोनी से बीजेपी के प्रत्याशी नंद किसोर गुर्जर ने अखलेश यादा और उनके गड़ बंधन पर प्रहार करते हुए नारा दिया है कि लोनी में ना अली न बाहु बली सिर्फ बजरंग बली दूसरी तरफ योगी सरकार ने समाजवादी पार्टी के कराना से प्रत्याशी नाहिद हसन को गिरफतार किया है नाहिद वही नेता है जिस पर दंगा जीवियों और पलायन वादियों को बढ़ावा देने के आरोप है पश्यमी यूपी में पलायन बड़ा मुद्दा रहा है अखलेश यादों जहां हिंदू मुसल्मान सबका ओट मांग रहे हैं तो बीजेपी हिंदूओं को बार बार संकेत दे रही है कि वो तिक्रमी टिकैत और साइकिल सवार डिकैतों के बहकावे में न आएं वरना रिवर्स पलायन की खुशी दस मार्च के बाद कायम नहीं रह पाएगी गवर किजिये कि जिस कहराना से योगी राज के पहले लोग अपना घरबार अउने पौने दाम में बेज कर भाग जाते थे अब वहां रिवर्स पलायन हो रहा है क्योंकि योगी हैं तो मुम्किन है मैं फिर इस कस्वे के सभी लोगों को इस बात के लिए अस्वस्त करता हूँ कि वे बेज जग यहां पर अपने बुर्वजों की भूई पर रहें यहां की विरासत को संग्रक्षन करना और साथ साथ यहां के ब्यापारिक और अध्यों की माहूल को और तीपरता के सादागी बढ़ाने के लिए सरकार हर परकार का सयोग करेगी इसके अलावा पर्शमी यूपी दंगों के लिए बदनाम रहा है बीजेपी की नेता बार बार याद दिला रहे हैं कि 2017 से पहले की साइकल वाली सरकार में 700 दंगे हुए थे और हिंदूों का जीना हराम हो गया था लेकिन योगी की रामराज में दंगाईयों की हिम्मत नहीं हुई कि यो चाकू निकाल सके रामपूर की ये चाकू जो कभी रक्सा के काम आती थी जिसके करने इसका नाम रामपूर पड़ा था समाजबादी पार्टी की सरकार में दलीतों की जमीनों पर गरीबों की संपत्यों पर कबजा करने का वो माध्यम बन गया था और इसलिए जिसने जैसे किया उसको उसका फल भी दे दिया गया बीजेपी ने टीपू के सबसे बड़े सिपाही आजम खान की सीट पर आकास सक्सेना को मैदान में उता रहा है जिन्होंने आजम खान पर राश्ट द्रों का मुकदमा दर्ज करा कर उन्हें रामपूर में चुनोती दी थी और आजम खान अब तक जेल में है जबकि जमानत मिलने के बाद भी उनका बेट अब्दुल्ला योगी के बुल्डोजर के डर से जेल से बाहर नहीं आ रहा आजम का बेटा 18 सितंबर को रहा हो चुका है आजम को के बेटे को वहां किसी ने रोक के नहीं रखा हुआ था भगवान जाने किस डर के मारे वो वहां बैठा हुआ था हो सकता है बाबा की गाड़ी से डर रहा हो बाबा के बुल्डोजर से डर रहा हुआ तो सर्कारी तौर पर तो 18 सितंबर जे रहा है इसी के साथ रास्टवाफ में आज के लेता हैं कल फिर से मिलूँगी तय वक्त पर तब तक के लिए देखते रहे हैं जी हिंदुस्तान और रोजारा रात 9 बजे मेरे साथ रास्टवाफ